कि आज भी जो गटर को काम कर रहा है जो मैल अठाने कर रहा है ठीक है जो घरों में काम कर रहा है और सारे गटर साफ करने पे तीन सचार सो रुपए मिलتे हैं और आपको पता ऐसा क्यूं है क्यों भी जाकर पूचे कितने लोगों के पास घर है भारत देश के अंदर हर रोज देश में लगब्स सो जो है सफाई करामचारी गटर के अंदर जिनके मर जाते हैं और भारत देश में आजादी का 75 अमरत मुच्छा मना जा रहा है इतने हर सो रूला से तो मैं सवाल करता हूँ भारत सरकार से कि भारत में आज भी ऐसा क्यों है कि हर रोज सो लोग गटर के अंदर मरते हैं और सफाई करमचारी जो है उसको कम से कम वेतन दिया जात उन्हें भी चाहिए आधिकार चाहिए और वो भी चाहते हैं कि वो अच्छे लोगों के बीच रहें पड़े लिखें उनके बचे जो है सिक्सित हो और उनको भी अधिकार मिले जो है बराबर वेतन मिले सरकारी नोपर मिले लेकिन ऐसा नहीं है हमारे देश में ऐसा कुछ न लेकिन मैं अभी कुछ सफाई करमचारी उसे मिला जो रोड पर जो जहाडू लगाते हैं उन्होंने मुझे बताया तो अब तो मसीने भी आ गई हैं सफाई करने के लिए मसीने आ गई हैं लेकिन अभी भी लोग सीवरों में घुश के सफाई करते हैं मसीने आनने के बाद सफाई क्यों करते हैं यह उन्चे जबरतस्तिक राई जाती है और अगर मसीने हैं हमारे देश में सफाई करने के लिए स तो पिछले कुछ दिनों में अभी अंबेडकर यूनिवर्सिटी का में एक वीडियो जो है वो वाइरल हुआ है क्यों उस सवाई क्रमचारी से सीवर के अंदर सवाई कराई गई नहीं नहीं जो सीवर में मोते होते हैं उनको कोई मुहाफ़ा नहीं मिलता है जिम्मेदारी नहीं है अगर आपको इनना हाज नहीं चाड़े कि आप घर बेट होगे और हम आपको सेलरी देनी सकते हैं अगर आपको कुछ हो गया तो वहापर ये बोलते हैं अगर यह से चोड़ लग जाए को जीने सी गिर जाए मगर हम जैसे घर बेट जाए हमारी हाज नहीं लगेगी हमको नोकरी से भी अटाया जाएगा यह बोलते हैं वहापर मसीने आ चुकी है तो क्या मैलाएं भी इसमें से राखता है महापर हाँ जैसे वहाँ पर कोई जीजह से कोई बात हो जाती है यहसे बोलते है धमकी देते हैं आप हरताल पर जाते हो अगर ऐसा करो तो आपको लोगरी से लिकाला जाएगा यह वोलते हैं हमको धमकी दी जाती है वहाँ पर किलाज बगेरा तो आपको दिया जाता होगा किलाज बगेरा तो मिलता होगा कोई भी घच्टन सोटी मोटी नहीं कुछ भी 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 नहीं ये जाकर पूछे कितने लोगों के पास घर है आज आज इस देश में करीब 50 लाग से जादा एक बहुत बड़ी आबादी ऐसी है जो सफाई के काम में केवल अपनी पसंद से नहीं पीड़ी दर पीड़ी अपनी परिस्थितियों के कारण अपने परिस्थितियों के पिछड़े पन के कारण अपनी जात के कारण अपनी पुष्टैनी गरीबी के कारण इस तरह के काम करने के लिए मजबूर है आज भी हम एक इस तरीके के देश में रह रहे है जो मनातुरा है 75 साल के अमरित वर शाजादी के लेकिन उसी देश में इस देश का जो मज़दूर इस देश का जो दलित सफाई करमचारी है वो बिना किसी सेफटी एकुपमेंट के गटर के अंदर घुसता है और घुसके वो बेमौध गुमनाम मौध मरने के लिए मजबूर है और इसके लिए उसको किसने मजबूर किया है ना सिर्फ आज साल दर साल पीड़ी दर पीड़ी किसने मजबूर किया ये सवाल उठाया जाना आज बहुत जरूरी है क्योंकि कल के दिन ये देश 75.000 साल अमरित महुत्सव अजादी के मनाएगा लेकिन ये सवाल पूशा जरूर होना पड़ता है सरकार के आकड़ों को ही उठा कर अगर आप देख लेंगे तो आपको तस्वीर साफ हो जाएगी कि आज भी जो गटर का काम कर रहा है जो मैल उठाने का काम कर रहा है ठीक है जो घरों में काम कर रहा है उसको 40-100 रुपर या मैकसिमम बहुत सारे गटर साफ कर सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि हम इतने भद्दे देश में रहते हैं जहां पर आदमी की जिंदगी आदमी की जिंदगी सस्ती है और मशीनों से काम करवाना महंगा है और ये बहुत शर्म की बात है कि 75 साल तथाकतिता अजादी के हो गए हमको लेकिन हमारे देश का प् मजदूर बहुत सस्ता है हमारे देश के मजदूर की जान बहुत सस्ती है और यहां से सवाल में पूछना पड़ेगा कि आखिर जिसको आप कह रहे हैं कि 75 साल हो गए आजादी के उस 75 साल की आजादी में मरने के लिए आजाद इतनी बड़ी बहुसंक्या का बादी क्यों है यह आदमी को पता है अथोरिटी को पता है लोगों को पता है कि यह ईलीगल है लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी आपको एक बहुत अच्छा बाकिया बताती है। हम दिल्ली विश्विद्याले में बहुत सरे लोग पढ़ते हैं और दिल्ली विश्विद्याले के कैमपस के अंदर हमने मैनोल स्कावेंजिंग हाथ से आदमी को बिना सीफट एक्विप्मेंट के अंदर गुसेडते हुए उसको मैलड होने के लिए जाते देखा हमारी एक सा हुआ है ये रवईया है और इस रवईयक पर सवाल उठाते हुए इसको क्यों नहीं बदला जा रहा है सरकारे आज लगातार केवल पूजिपत्रियों के लिए नीतियां क्यों ला रही हैं और जो महनत का शाबादी है वो लगातार बेमौत मरने के लिए गुम्दाम मौत मर करने के लिए क्यों आजाद है और ये सवाल उठाते हुए हम सरकार को ये संदेश दे देना चाहते हैं कि हम तब तक संगरश करेंगे तब तक जब तक इस देश का जो सबसे ज्यादा दबा कुछला पिछड़ा और शोशित तब का जुट है उसके हकी नियम कानूर नहीं बना तब तक हम इस संगरश को जारी रखेंगे निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें